So hello students, आज के इस Oneshot वीडियो लेक्चर में हम कंप्लीट करने जा रहे हैं biotechnology principles and processes chapter को। और ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल और इम्पोर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम कंप्लीट चैप्टर को इस तरीके से कवर करेंगे कि आपके दिमाग में ये चैप्टर क्रिस्टल क्लियर तरीके से सेव हो जाए। और इसके अलावा ये जो नोट्स है वो आपको मिलेंगे मेरे टेलीग्राम चैनल पर, जाके ज्वाइन कर लीजिएगा फटाफट से, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है। और इन नोट्स को कैसे यूज करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो में। और ये जो वीडियो है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगी, क्योंकि आपके आ रहे हैं अभी बोर्ड एग्जाम्स, NEET एग्ज़ाम और सीयूईटी एग्ज़ाम, और ये तीनों के लिए जो है ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस चैप्टर का वेटेज भी इसमें जो है बहुत ज़्यादा आने वाला है। सो उस बेसिस पर मैंने ये वीडियो बनाई है आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। तो वीडियो ज़रूर पूरा देख लीजिएगा और जितने भी अपने आपके दोस्त हैं उनको ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ताकि सभी जो है इस वीडियो का जो है लाभ उठा पाए, यानी कि उनको भी अपॉर्चुनिटी मिले, ताकि ये जो चैप्टर है उनके दिमाग में अच्छी तरीके से सेव हो जाए। ठीक है, तो ये वीडियो बेसिकली तीन कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए है। फर्स्ट कैटेगरी में, जैसा कि मैंने पहले वीडियो में भी बताया है आपको, पहले की जो वीडियोज़ है उनमें ही बताया है, तो तीन कैटेगरी के स्टूडेंट्स हमारे होते हैं जिन्होंने पूरा सिलेबस जो है अच्छे तरीके से पढ़ रखा है। सेकंड कैटेगरी आ जाती है जिन्होंने जो सिलेबस है वो थोड़ा कम पढ़ रखा है, लेकिन हाँ फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट अराउंड पढ़ रखा है। और जो थर्ड कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं वो स्टूडेंट्स होते हैं उन्होंने बिल्कुल भी जो है ये चैप्टर नहीं पढ़ा है, बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाई ये बुक। तो उनके लिए से लेकर फर्स्ट कैटेगरी से लेके एंड थर्ड कैटेगरी तक तीनों के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। फर्स्ट कैटेगरी वालों के लिए इसलिए है ताकि उन्हें रिवीजन करने का एक शानदार जो है आ, मौका मिले, ताकि वो रिवीजन करें तो उन्हें और ज़्यादा बेनिफिट मिले इस वीडियो की मदद से। सेकंड कैटेगरी के लिए कंप्लीट सॉल्यूशन होगा। थर्ड कैटेगरी के लिए ये बिल्कुल एक प्रीशियस थिंग होगी, वरदान साबित होगा। ठीक है, तो ये वीडियो पूरा जो है एनसीईआरटी की जो एक्सट्रैक्ट लाइंस है उन पर जो है ये नोट्स है और उन्हीं एक, उनकी जो एक्सप्लेनेशन है वो आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। पूरे अच्छे तरीके से हम इसको कंप्लीट करेंगे। एंड uh, मैं नहीं बोलता कि आप सब्सक्राइब कीजिए, मैं नहीं बोलता कि आप लाइक कीजिए, मैं बोलता हूँ सिर्फ आप एक बार अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स की हेल्प हो सके और आपके एग्ज़ाम्स भी बिल्कुल नज़दीक है, आने ही वाले हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। माई हैंड फोल्डेड रिक्वेस्ट है, uh, ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। सो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं फटाफट से बिना किसी देरी के।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल्स एंड प्रोसेसेस है। हाँ, उससे पहले एक बात मैं आपको और बता दूं कि इससे पहले भी मैंने चार चैप्टर्स के जो नोट्स और एक्सप्लेनेशन है वो अपलोड कर दी है, उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। उन चारों चैप्टर की एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं, उनके नोट्स भी टेलीग्राम चैनल पर है, जाके आप जो है नोट्स को डाउनलोड कर लीजिएगा। वैसे मैं प्रेफर करता हूँ आपको कि नोट्स आप डबल साइडेड प्रिंट कराइए ताकि उनको आप पढ़ें, लास्ट टाइम रिवीजन के में जो है आपके बहुत काम आए वो, तो उनको प्रिंट करा लीजिएगा, बाकी आपकी मर्जी है। तो फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं चैप्टर को, नहीं तो ज़्यादा जो है लंबा हो जाएगा। So biotechnology principles and processes, what is biotechnology? So यहाँ पर हमारा फर्स्ट टॉपिक आ रहा है what is biotechnology. Biotechnology refers to the technology using biology which has applications in agriculture, food processing industry, medicine, diagnostics, bioremediation, waste treatment and energy production. देखो, बायोटेक्नोलॉजी रेफर करता है ऐसी टेक्नोलॉजी, बायोलॉजी की ऐसी टेक्नोलॉजी है बायोटेक्नोलॉजी जो एग्रीकल्चर में जिसके बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन से बहुत ज़्यादा यूजेज है, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में बायोटेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा नीड है, मेडिसिन डायग्नोस्टिक्स में है, बायोरेमेडिएशन में है, वेस्ट ट्रीटमेंट में है। जैसा कि हम पहले पढ़ के आए हैं, आपने वो वाला जो लेक्चर है वो नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर में मैंने आपको जो है पूरा सीवेज ट्रीटमेंट का बताया था, उसमें भी ये जो है बायोटेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। And energy production, energy production में भी ये हेल्पफुल है। तो बायोटेक्नोलॉजी जो है इसकी हम एक बार जो है डेफिनेशन देखते हैं। जो यूरोपियन फेडरेशन ऑफ बायोटेक्नोलॉजी है, ई एफ बी, उसने जो है डिफाइन करी है इसकी एक डेफिनेशन। <clears throat> तो बायोटेक्नोलॉजी जो है the integration of natural science and organism, cells, parts thereof and molecular analogues for products and services. जो इंटीग्रेशन है नेचुरल साइंस का ऑर्गेनिज्म के साथ, सेल्स के साथ, पार्ट्स, उनके पार्ट्स के साथ और मॉलिक्यूलर एनालॉग्स के साथ फॉर प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज, यानी कि प्रोडक्ट्स और सर्विसेज के लिए जो इंटीग्रेशन हुआ है प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज प्राप्त करने के लिए, यानी कि अगर हमें प्रोडक्ट्स चाहिए, अच्छी क्वालिटी की सर्विसेज जो है चाहिए, तो integration natural science, natural science का ऑर्गेनिज्म और एंड सेल्स पार्ट्स, इनके इंटीग्रेशन की वजह से हमें जो है कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स मिल पा रहे हैं, कुछ ऐसी सर्विसेज मिल पा रही है जो कि हमारे डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है। तो बेसिकली यही डेफिनेशन जो है डिफाइन करना चाह रही है। आगे देखते हैं basis of modern biotechnology. So यहाँ पर जेनेटिक इंजीनियरिंग फर्स्ट में आता है। तो बेसिस क्या है मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी का? तो जेनेटिक इंजीनियरिंग यहाँ पर टॉपिक है introduction of foreign genetic material DNA RNA into the host genome and altering its phenotype. Genetic engineering होती है वो क्या होती है? देखिए इसको मैं आपको एक एग्जांपल्स के थ्रू समझा देता हूँ। कोई एक फॉरेन जीन है डीएनए आरएनए, वो होस्ट के जीनोम में एंटर करके उसके फिनोटाइप को अल्टर कर देता है, ठीक है। तो जैसे कि ये कोई होस्ट सेल है और इसका ये जीनोम है और यहाँ पे उसका जेनेटिक मटेरियल है, ठीक है। तो जो फॉरेन जेनेटिक मटेरियल है डीएनए आरएनए, वो होस्ट के जीनोम में एंटर कर जाता है, फॉरेन जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। तो फॉरेन जेनेटिक मटेरियल जो है क्या करता है, होस्ट के जीनोम में एंटर कर जाता है। एक मिनट, तो यहाँ पर जो है वो एंटर कर जाता है एंड जो इसका फिनोटाइप है after that alters it alters its phenotype, यानी कि किसका फिनोटाइप, होस्ट का। तो बेसिकली होता क्या है, जो फॉरेन जेनेटिक मटेरियल होता है डीएनए आरएनए, जिसको हम बोलते हैं डीएनए आरएनए, ये क्या होता है हमारा डीएनए या फिर आरएनए। तो जो फॉरेन जेनेटिक मटेरियल होता है वो होस्ट के जीनोम में जो है पहुंच जाता है। उसके बाद जो है होस्ट का जो फिनोटाइप है वो उसको अल्टर कर देता है। तो इसको हम बेसिकली जेनेटिक इंजीनियरिंग बोलते हैं, ठीक है। तो अगला जो है हमारा टॉपिक है वो है एसेप्टिक टेक्निक्स।
और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इस वीडियो को जो है टू एक्स स्पीड में देखिए, ताकि जो है आपको अगर आप इसको टू एक्स में देखेंगे तो आपका टाइम भी सेव हो जाएगा, ठीक है। और साथ ही में टू एक्स में देखने के बाद अगर आपको कोई कोई चीज़ फिर भी समझ में नहीं आती है तो आप इसको एक बार दोबारा देख लीजिए, ताकि आपकी जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर हो सके, ठीक है। और ये नोट्स कंप्लीट है, कंप्लीट चैप्टर का जो है ये नोट्स बनाया गया है, बेस्ड एन सी आर टी है और कंप्लीट चैप्टर आपको इसमें देखने को मिलेगा, कोई भी रिडक्शन नहीं किया गया है। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आपके NEET एग्जामिनेशन के लिए एंड Board एग्जामिनेशन के लिए, क्योंकि इसका वेटेज भी काफ़ी अच्छा खासा है। एंड आपको ये जो नोट्स है बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। एंड इसको आप जो है प्रिंट करा लीजिएगा, मेरा कहना तो यही है कि आप इसको प्रिंट कराइए ताकि आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट मिले, ठीक है। तो इस वीडियो को टू एक्स में देख लीजिएगा, टाइम भी सेव हो जाएगा और दो बार देख लेना, ठीक है, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाए चीज़ें। अब देखो, involves maintenance of contamination free ambience in chemical engineering process for manufacture of products such as antibiotics, vaccines, etc. This is done so as to enable the growth of only desired microbes responsible for a bioprocess. जो एसेप्टिक टेक्निक्स है वो इन्वॉल्व करती है maintenance of contamination free ambience, यानी कि जो कंटेमिनेशन फ्री एनवायरनमेंट होता है, यानी कि अगर अपन फॉर एग्जांपल एक फ्लास्क लेते हैं या फिर एक पेट्री डिश लेंगे तो उसमें हम जो है केमिकल इंजीनियरिंग प्रोसेसेस जो है रन करा सकते हैं फॉर मैन्युफैक्चर ऑफ प्रोडक्ट्स। अगर हम उसमें जो है केमिकल इंजीनियरिंग प्रोसेस रन कराएंगे तो वो किस लिए कराएंगे, वो हम कराएंगे प्रोडक्ट्स गेन करने के लिए, such as antibiotics, vaccines. So this is done so as to enable the growth. तो ये जो केमिकल इंजीनियरिंग प्रोसेस है वो सिर्फ तभी की जाती है जब हमें ओनली डिजायर्ड Microbes की जो है ग्रोथ चाहिए, अनडिजायर्ड Microbes की ग्रोथ नहीं चाहिए, ठीक है। डिजायर्ड Microbes वो होते हैं जिनकी वजह से हमें प्रोडक्ट्स मिलता है, जिनके वजह से हमें जो है प्रोटीन मिलता है और जो कि हमारी कमर्शियल एंड सोशल लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। यानी कि ये कमर्शियली जो है इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट्स होते हैं डिज़ायर्ड Microbes के थ्रू जो हमें गेन होते हैं, ठीक है। तो एसेप्टिक टेक्निक ये होती है। आगे देखते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग हमने अभी पहले भी यहाँ पर पढ़ा है, देखिए ऊपर देख लीजिए। अब दोबारा इसको डिटेल में पढ़ते हैं, डिटेल में आते हैं। तो ये थोड़ा वीडियो आपको लंबा हो सकता है, लेक्चर लंबा हो सकता है, तो मेरे हिसाब से आपको एटलीस्ट 1.5x में तो देखना ही है, ताकि आपको जो है ज़्यादा अच्छे से थोड़ा आपका टाइम सेव होगा, जिसकी वजह से आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन कर पाएंगे, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए। My hand folded request to you, to all of you, that please share this video along with your all friends, ठीक है। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, नहीं बोलता हूँ लाइक कीजिए। अगर आपको वीडियो सच्ची में, आपको लेक्चर सच्ची में अगर आपको ये जो चैप्टर है वो सच्ची में आपके दिमाग में से हो या फिर आपको सच्ची में इम्पैक्टफुल वीडियो लगे तो ही इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने आप आप जो है सब्सक्राइब इस चैनल को कर लेंगे, मुझे कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। पर बस मेरी एक बात ज़रूर मानिएगा, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो देखते हैं आगे फटाफट से। Asexual reproduction preserves the genetic information while sexual reproduction preserves variation. तो ये तो हमने पहले भी पढ़ रखा है फर्स्ट चैप्टर में, रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म में। असेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को प्रिजर्व करके रखती है, यानी कि वो क्लोन डेवलप करती है, while the sexual reproduction preserve variation, यानी कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है वो वेरिएशन डेवलप करती है, ना कि वो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को बिल्कुल सेम रखती है, ठीक है। वो नहीं रखती, वो वेरिएट वेरिएशन करती है, ठीक है, generation by generation. Plant and animal hybridization, जो प्लांट और एनिमल की हाइब्रिडाइजेशन है, procedures often result in introduction of undesirable genes along with desirable ones. जो प्लांट एंड एनिमल में जो हाइब्रिडाइजेशन हम कराते हैं, यानी कि प्लांट्स में हाइब्रिडाइजेशन या फिर एनिमल्स में हाइब्रिडाइजेशन कराते हैं, तो इस प्रोसीजर में जो रिजल्ट होता है in introduction of undesirable genes along with desirable ones. तो जैसे कि एनिमल्स की हमने हाइब्रिडाइजेशन कराई तो तो जो हमें जनरेशन मिलती है तो उसमें हमें अनडिज़ायरेबल प्लस डिज़ायरेबल जो जीन्स है वो देखने को मिलते हैं। Genetic engineering overcomes this limitation. जो जेनेटिक इंजीनियरिंग है वो इस लिमिटेशन को ओवरकम कर देती है। Genetic engineering includes creation of recombinant DNA. Recombinant DNA आगे पढ़ेंगे कैसे बनता है, जीन क्लोनिंग ये भी आगे पढ़ेंगे, gene transfer into host organism, ये सब आगे के टॉपिक से डिटेल में इनको हम देखने वाले हैं। The introduced piece of DNA does not replicate into the host unless it is integrated with the chromosome of host. जो इंट्रोड्यूस्ड पीस ऑफ डीएनए है वो रिप्लिकेट नहीं करेगा होस्ट में, जब तक नहीं करेगा जब तक वो किसी क्रोमोसोम जो होस्ट है, होस्ट का जो क्रोमोसोम है उसमें जब तक वो इंटीग्रेट नहीं कर जाता तब तक वो जो है उसमें रेप्लिकेट नहीं करेगा, रेप्लिकेशन नहीं करेगा। जो डीएनए है वो रेप्लिकेशन नहीं करेगा होस्ट में जब तक वो उसके क्रोमोसोम में इंटीग्रेटेड नहीं हो जाता, इंटीग्रेट नहीं हो जाता है, ठीक है। For getting replicated the foreign DNA must integrate into the host DNA sequence having origin of replication. Origin of replication होती है ओराई, इसको हम आगे पढ़ेंगे किस टाइप से कहाँ पर ये यूज होती है। तो देख लीजिए, फॉरेन डीएनए जो है must integrate into the host DNA sequence having origin of replication. When this integration occurs, foreign DNA is replicated and many copies are formed. This process is called cloning. The process of formation multiple identical copies of DNA. तो क्लोनिंग होती है वो क्या होती है, जो मल्टीपल आइडेंटिकल कॉपीज होती है डीएनए की, इसकी प्रोसेस जब जो प्रोसेस होती है जिसमें मल्टीपल आइडेंटिकल कॉपीज बन जाए डीएनए की, उसे हम क्लोनिंग बोलते हैं। तो ये क्या बोल रहा है, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। देखिए बेसिकली मैं आपको बता देता हूँ कि जो हमारा फॉरेन डीएनए होता है उसको हम जीन ऑफ इंटरेस्ट भी बोलते हैं, ताकि जो है हम होस्ट में उसको ले जा करके रेप्लिकेशन कर रहे हैं और हमें हमें हमारा डिज़ायरेबल प्रोडक्ट मिले, जिसकी वजह से हम जो है हमारी डेली लाइफ में उसका यूज़ कर सकें। तो ये जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन आपको मैं थोड़ा बेस बता देता हूँ। तो होता क्या है बेसिकली कि जो हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट होता है वो डायरेक्टली होस्ट, यानी कि जो होस्ट ऑर्गेनिज्म होता है वो उसके अंदर डायरेक्ट जो है नहीं पहुँच पाता उसके जीनोम में। उसको पहुँचने के लिए किसी वेक्टर का सहारा उसको लेना पड़ता है जिसके पास ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होती है। ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन का क्या मतलब है? ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन जो रेप्लिकेशन जो है स्टार्ट करवाती है, it is a starter, it's start, it is it's initiate the replication, ठीक है। तो जो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है वो इनिशिएट करती है रेप्लिकेशन को, और ये अपन को जो है वेक्टर में, यानी कि for example plasmid, T I plasmid, इनमें देखने को मिलती है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। आगे पढ़ेंगे और में भी है, लेकिन फॉर एग्जांपल मैंने आपको बता दिया है। अब जो आपका जो प्लाज्मिड हो गया उसके पास एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर होता है, जिसकी वजह से जो है उसके पास जो है ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन भी होती है। तो ओ आई जो जिसके पास है उससे इंटीग्रेट होके जीन ऑफ इंटरेस्ट होस्ट के ऑर्गेनिज्म में आता है और होस्ट के जीनोम में ट्रांसफ़र होके रेप्लिकेशन करता है। तो इसे जो है हम आ, आ, अगर हम बेसिकली बोलें तो इससे हमें डिज़ायरेबल प्रोडक्ट प्राप्त होगा, यानी कि गेन होगा। और जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो जब वेक्टर से जुड़ेगा तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए कहलाएगा, और जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो होस्ट के ऑर्गेनिज्म में जाएगा। तो बेसिकली ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस अगर आपको लगी तो आगे हम इसको डिटेल में भी समझेंगे, बाकी आगे देख लेते हैं, ठीक है। तो क्लोनिंग तो हमने देख लिया था। अब कंस्ट्रक्शन ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए, जैसा कि मैंने आपको बोला था कि जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो क्या होता है, तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए एक बार डिटेल में देख लेते हैं अपन। तो जैसा कि मैंने आपको बोला था जो वेक्टर होता है वो प्लाज्मिड, ठीक है। प्लाज्मिड क्या होता है, ऑटोनोमसली रेप्लिकेटिंग होता है, सर्कुलर होता है इसका स्ट्रक्चर, और एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए में जो है प्रेजेंट होता है, और ये आइसोलेटेड होता है, ठीक है। तो जो प्लाज्मिड है वो ऑटोनोमसली रेप्लिकेट करता है, यानी कि जो प्लाज्मिड है वो स्पॉन्टेनियस होता है, एक तरीके से हम मानते हैं स्पॉन्टेनियसली रेप्लिकेशन करता है ये, और ये सर्कुलर स्ट्रक्चर का होता है। और इसके अंदर जो सबसे बड़ी इसका जो फीचर है वो है कि इसमें एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है, ठीक है। Plasmid DNA act as a vector, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो वेक्टर के साथ ही अटैच होकर रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाएगा, और जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो हमारे होस्ट के जीनोम में जाके उसका फिनोटाइप अल्टर कर देगा और वहाँ पर रेप्लिकेशन करेगा, जिससे कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में हमारा डिज़ायरेबल प्रोडक्ट प्राप्त हो, गेन हो, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारी बायो टेक्नोलॉजी है। इट्स, इट इज़ our जो है हम बोल सकते हैं it is our genetic engineering, ठीक है। तो आगे देखते हैं, plasmid DNA act as a vector since it is used to transfer the piece of DNA attached to it to the host, ठीक है। तो प्लाज्मिड डीएनए है वो वेक्टर की तरह एक्ट करता है since it is use to transfer, ये ट्रांसफर, ये जो है जो पीस है उसको ट्रांसफ़र करने में, यानी कि जो डीएनए का पीस है उसको होस्ट के अंदर ट्रांसफ़र करने में काम आता है। आगे देखते हैं, plasmid DNA also, plasmid DNA also contains genes responsible for providing antibiotic resistance to the bacteria. जो प्लाज्मिड डीएनए है वो आल्सो कंटेन करता है, कंटेन्स जीन्स रिस्पॉन्सिबल, जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं antibiotic gene, antibiotic resistance gene provide कराने में, ठीक है। प्लाज्मिड डीएनए है वो contains genes responsible for providing antibiotic resistance to bacteria. Plasmid DNA ऐसे जीन्स कैरी करके रखता है जिससे कि वो बैक्टीरिया को एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस दिला सके, ठीक है। आगे देखते हैं, plasmid DNA was cut with a specific restriction enzyme molecular scissors that cut a DNA at a specific location. Plasmid DNA जो है रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा जो है कट किया जाता है, जिसे हम मोलिकुलर सीजर भी बोलते हैं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को। और ये जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है ये दो टाइप के होते हैं, एंडोन्यूक्लियस और एक्सोन्यूक्लियस। एंडोन्यूक्लियस हम पढ़ेंगे वैसे, लेकिन जो स्पेसिफिक लोकेशन पे कट करेगा वो हमारा एंडोन्यूक्लियस होता है, ठीक है। और एक्सोन्यूक्लियस आगे देख लेंगे। द डीएनए ऑफ इंटरेस्ट, जैसा कि मैंने आपको बोला फॉरेन जीन जिसे हम बोलते हैं, जीन ऑफ इंटरेस्ट जिसे हम बोलते हैं, to be inserted was also cut with the same restriction enzyme. जिसको हम इंसर्ट करेंगे वेक्टर में, ठीक है, वो भी कट होता है सेम रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के साथ। जो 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 रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है, जिस रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से हम वेक्टर को कट करेंगे उसी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम से हम हमारे डीएनए ऑफ इंटरेस्ट को भी कट करने वाले हैं। तो DNA of interest is hybridized with plasmid with help of DNA ligase to form recombinant DNA. तो जो डीएनए इंटरेस्ट है, यानी कि जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है, वो हमारे वेक्टर के जो है वेक्टर में इंसर्ट होएगा और रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाएगा। तो जो वेक्टर में अटैच होगा जब ये जीन ऑफ इंटरेस्ट, तो ये अटैच डीएनए लाइगेज एंजाइम की वजह से होता है। डीएनए लाइगेज एक एंजाइम है जो एक दूसरे को जो है जोड़ता है, अटैच करता है। तो एक डीएनए लाइगेज एंजाइम की हेल्प से होएगा होएगा ये, जिससे कि हमें रिकॉम्बिनेंट डीएनए मिलेगा। आगे देख लेते हैं, recombinant DNA is then transfer to a host such as E coli where it Replicates by using the host replicating machinery. Recombinant DNA is then transferred to a host. जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो होस्ट में ट्रांसफ़र हो जाता है, such as E coli host होता है एक, वेयर इट रेप्लिकेट्स, जहाँ पर वो रेप्लिकेशन करेगा by using the host replicating machinery, वो भी होस्ट की रेप्लिकेटिंग मशीनरी का यूज़ करके, ठीक है। When E. coli is cultured in a medium containing antibiotic, only cells containing recombinant DNA will be able to survive due to antibiotic resistances, and one be one will be able to isolate the recombinants. जब ई. कोलाई को हम कल्चर मीडियम में जो है रखेंगे और containing antibiotic, only cells containing recombinant DNA will be able to survive due to antibiotic resistance. तो होता क्या है, जो ई कोलाई है जब हम उसको कल्चर करेंगे ऐसे मीडियम में जहाँ पर एंटीबायोटिक है और only cells containing recombinant DNA, ऐसे मीडियम में हम इसको जो है कल्चर करवाएंगे, ग्रो करवाएंगे जहाँ पर एंटीबायोटिक्स होते हैं। और जैसे कि जो इसके ओनली सेल्स, ई कोलाई में जो सेल्स है जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए कंटेन करते हैं वो सर्वाइव करेंगे, और जो आ, हमारे नॉन रिकॉम्बिनेंट डीएनए उसको भी हम देखते हैं will be able to survive due to antibiotic resistance. जो हमारे रिकॉम्बिनेंट डीएनए सेल्स है जो कंटेन कर रहे हैं वो सर्वाइव करेंगे क्योंकि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन की वजह से, and one will be able, और जो बाकी के हैं वो isolate, one be will be able to isolate the recombinants, और जो अदर रिकॉम्बिनेंट्स है वो आइसोलेट अलग हो जाएंगे उसमें से, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के बारे में, ठीक है। Restriction enzymes as tools of RDT. RDT क्या होता है? आरडीटी होता है हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी, ठीक है। एक बार इसकी फुल फॉर्म में लिख देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी होती है। Restriction enzymes are specialized enzymes that recognize and cut a particular sequence of DNA. जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है ये स्पेशल एंजाइम्स होते हैं जो कि जो है डीएनए के पर्टिकुलर सीक्वेंस, डीएनए का जो पर्टिकुलर सीक्वेंस होता है वहाँ पर कट करते हैं। अब जो न्यूक्लियस होते हैं जो न्यूक्लिक एसिड को डाइजेस्ट कर देते हैं, न्यूक्लियसेस होते हैं, ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है एंडोन्यूक्लियस और एक होता है एक्सोन्यूक्लियस, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, ठीक है। अ, दूसरा कलर ले लेते हैं एक मिनट, ठीक है। So this is our endonuclease, तो ये कट करते हैं डीएनए को एट स्पेसिफिक पोजीशन पे। आगे पढ़ेंगे कौन सी स्पेसिफिक पोजीशन होती है। एंड एक्सोन्यूक्लियस क्या करते हैं, एक्सोन्यूक्लियस करते हैं हमारे, ये कट करते हैं डीएनए के एंड पर और रिमूव कर देते हैं न्यूक्लियोटाइड्स को। ठीक है, ये डीएनए पर, डीएनए के एंड पर जो है कट करते हैं और न्यूक्लियोटाइड्स को डीएनए से कट कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। ठीक है, every restriction enzyme identifies different sequences, recognition sequences. Over 900 restriction enzymes have been isolated, all of which recognize different sequences. Uh, हमारा देख सकते हैं हम यहाँ पर जो नौ सौ से ज़्यादा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जो है फाउंड की जा चुके हैं और एवरी रेस्ट्रिक्शन एंजाइम जो है आइडेंटिफाई करता है डिफरेंट सीक्वेंसेस को, रिकॉग्निशन सीक्वेंसेस को। हम रिकॉग्निशन सीक्वेंस क्या होता है वो देखते हैं। Recognition sequences are palindromic. Palindromic, what is palindromic? So जो पैलिंड्रोम्स होते हैं, पैलिंड्रोम्स क्या होते हैं? Palindromes are the sequence of base pairs that read same both backwards and forwards. Palindromes एक ऐसे सीक्वेंस होते हैं बेस पेयर के, अगर जिनको हम सामने से पढ़ें यानी कि शुरू से पढ़ें और हम उसको पीछे से भी पढ़ें तो हमें वो सेम ही मिलेगा। फॉर एग्जांपल इसको मैं आपको कैसे क्लियर करता हूँ, एक बार मैं बता देता हूँ फिर भी कि जो हम जिस वर्ड को, फॉर एग्जांपल जिस वर्ड को हम शुरू से पढ़ के एंड तक जाएंगे और जब उसको हम एंड से पढ़ के शुरू में आएंगे तो हमें वो एक ही वर्ड दिखेगा, यानी कि एक ही वर्ड जो है हमें देखने को मिलेगा पढ़ेंगे तो। फॉर एग्जांपल अगर हम देखें मलयालम, मलयालम इसका एक बेस्ट एग्जांपल है। अगर हम यहाँ से इस साइड पढ़े यानी कि लेफ्ट टू राइट साइड पढ़े तो भी हमें ये मलयालम ही दिखेगा, और हम यहाँ पर इसको राइट टू लेफ्ट साइड पढ़ें तो भी हमें ये मलयालम ही दिखेगा। देख लीजिए पूरी स्पेलिंग वही है, जिस साइड से हम इसको पढ़ना चाहेंगे तो हमें वो ही नजर आएगा। एक और एग्जाम्पल इसका आ जाता है, वो है हमारा आ, मैडम। तो इसको भी अगर हम इस साइड से पढ़ेंगे तो एक ही बात है और इस साइड से पढ़ेंगे तब भी एक ही बात है, ठीक है। और जैसे कि यहाँ पर five prime to three prime होता है और three prime to five prime होता है, तो अगर हम five prime to three prime को जो है अ, अ, अगर देखें हम तो ये भी एक एग्जाम्पल होते हैं इसके सेम, ठीक है, same in five prime to three prime and three prime to five prime direction. Example एक और है जैसे कि G A A T T C, और अगर हम इसको उल्टी तरीके से पढ़ेंगे तो भी ये हमें क्या नज़र आएगा, G A A T T C, ठीक है। तो ये हमें ऐसे नज़र आता है। अगर हम five prime to three prime पढ़ेंगे और यहाँ से हम इसको उल्टे से five prime to three prime पढ़ेंगे तब भी हमें एक ही दिखेगा ये, ठीक है। आगे देखते हैं जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है cut a little way from the centre of palindrome site but between the same two bases on the opposite strands.
जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है वो पैलिंड्रोम के सेंटर से थोड़ी दूर जो है कट करते हैं, पैलिंड्रोम साइट से के सेंटर से थोड़ी दूर यानी कि अवे कट करते हैं, but between the same two bases, लेकिन सेम टू बेसिस के बीच में जो है ये कट लगाते हैं ऑन दी अपोजिट स्ट्रैंड्स, ठीक है। ऑन दी अपोजिट स्ट्रैंड्स कैसे, वो देख लेते हैं एक बार। अब जैसे कि यहाँ पर इसको जो है यहाँ पर मैं एक बार बता देता हूँ आपको, ठीक है, तो देख लेते हैं। तो ये जो हमारा जी ए ए टी टी सी है, अब जी ए ए टी टी सी, ठीक है, तो ये जो बेस पेयर है ना आपको यहाँ पर दिखने वाला है, देख लो ए जी और यहाँ पर जी ए, तो ये सेम बेस पेयर है। और जो कट लगेगा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा तो वो लगेगा इनके मिडिल में। कहाँ पर लगेगा, इनके मिडिल में, ठीक है। अब वो कट करने के बाद कैसे दिखते हैं वो आगे हम देखेंगे, ठीक है। और हम यहाँ बना देते हैं five prime to three prime और three prime to five prime. आगे देखते हैं अब, देखो as a result overhangs called sticky ends are generated on each strand. अब क्या होता है कि अगर हम यहाँ पर कट लगाएंगे तो बेसिकली जो जी है वो अलग हो जाएगा और ए ए टी टी सी अलग हो जाएगा। और अगर हम यहाँ पर लगाएंगे, यहाँ पर कट लगाएंगे तो यहाँ पर ये जी अलग हो जाएगा और हमारा क्या आ जाएगा, सी टी टी ए ए, ठीक है। तो ये दोनों तो यहाँ पर क्या होते हैं, हमारे पेयर्स होते हैं, लेकिन ये जो है अनपेयर्ड होते हैं ये। तो ये जो अनपेयर्ड होते हैं ना, तो इनको हम बोलते हैं sticky ends, these are sticky ends, ठीक है। ये हमारे क्या कहलाते हैं, स्टिकी एंड्स बोलते हैं इसको अपन, ठीक है। तो sticky ends form hydrogen bonds with their complementary counterparts. Complementary counterparts इनके जो आमने सामने होते हैं वो कॉम्प्लीमेंट्री काउंटर पार्ट्स होते हैं। ये स्टिकी एंड जो है हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करते हैं इनके साथ, और with the help of DNA ligase enzyme, ठीक है। All these processes form the basis of RDT. ये जो प्रोसेस है वो बेस जो है होती है आरडीटी के बेसिस होती है। तो आगे देखते हैं इसको थोड़ा और डिटेल में देखते हैं कि ये स्टिकी एंड्स कैसे जो है यहाँ पर जुड़ेंगे।
तो देखो ये एक हमारा आ जाता है डायग्राम, ठीक है। तो एक्शन, हाँ हाँ तो ठीक है। तो जो जैसे कि मैंने बोला आपको बेस पेयर, अब यहाँ पर ये कट लगेगा जी और ए के बीच में, देख लो कहाँ पर लगा रहे हैं, जी और ए के बीच में, ठीक है, जी और ए, और यहाँ पर भी जी और ए, ठीक है। अब यहाँ पर हमारा कहाँ लगेगा कट, जी एंड ए के बीच में, और यहाँ पर भी हमारा कहाँ लगेगा कट, जी एंड ए के बीच में। तो देखो अब जैसे जी और ए यहाँ पर कटा और यहाँ पर ये ए और जी कटा, तो हमें क्या मिलता है, हमें यहाँ पर सिर्फ जी सी टी टी ए मिला। और जो ऊपर का पार्ट है एक बार दोबारा मैं बता देता हूँ आपको। जैसे यहाँ पर जी और ए के बीच में कट लगेगा और यहाँ पर हमारा जी और ए के बीच में कट लगेगा, कहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर जैसे कि हमें कट लगेगा बीच बीच में, तो कैसा ये स्ट्रक्चर निकलता है वो देखो एक बार। तो ये जैसे ही कट लगेगा तो यहाँ पर जो हमारा पोर्शन है वो कट जाएगा यहाँ से पूरा, ये ये पूरा कट जाएगा। जैसे यहाँ कट लगेगा तो ये निकल जाएगा और यहाँ कट लगेगा ये निकल जाएगा। तो यहाँ पर क्या बचेगा, जी सी टी टी ए, जैसा कि नीचे दिख रहा है। अब जैसे ही यहाँ पर कट लगेगा तो इसको भी देख लो, तो जैसे हमारा कट लगेगा और यहाँ पर कट लगेगा तो हमारा बचेगा, ये वाला कट जाएगा पूरा, ठीक है। एंड जो हमारा ए ए टी टी सी है और जी है वो हमारा बच जाएगा। अब देखो जो ये जो स्टिकी एंड्स है ना, स्टिकी एंड्स, ये एक दूसरे के साथ जब कनेक्ट करेंगे तो हाइड्रोजन बॉन्ड फॉर्म करते हैं, और ये किसकी वजह से कनेक्ट होते हैं, हमारे लाइगेज, डीएनए लाइगेज एंजाइम की वजह से होते हैं, ठीक है। और जो हमारा इनको कट करने वाला एंजाइम होता है वो होता है हमारा ई कोर, ई कोर वन, और ये हमारा रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस होता है। ये हमारा मोलिकुलर सीजर भी हम इसको बोलते हैं, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम है। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एग्जाम्स के, एंजाइम्स के अगर हम एग्जांपल की बात करें तो हिन, हिंड सेकंड और ई कोर वन, ये हमारे जो है एनसीईआरटी में गिवन है। तो आप जो है मैं बता देता हूँ, रेस्ट्रिक्शन एक बार लिख देते हैं साइड में, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स कितने टाइप के होते हैं, टाइप वाइप इसके बहुत सारे हैं, लेकिन हम फॉर एग्जांपल जो एनसीईआरटी में मेंशन्ड है, फर्स्ट क्या है इन सेकंड, सेकंड क्या है इको आर वन, ठीक है, इको आर वन, तो ये होते हैं। अब जैसे ये स्टिकी एंड्स के साथ जो है बाइंड करेंगे, यहाँ देखो जैसे ये स्टिकी एंड्स के साथ क्या करेंगे, बाइंड करेंगे, तो हमें क्या कैसा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। फिर देखो स्टिकी एंड्स के साथ जैसे बाइंड करेंगे तो स्ट्रक्चर हमारा कुछ ऐसा होगा, ये ऐसा, ठीक है। स्ट्रक्चर कैसा होगा हमारा, ऐसा होगा। अब ये क्या बोल क्या बोलते हैं हम इसको, रिकॉम्बिनेंट डीएनए, यानी कि ये हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन जाता है। जैसे ही यहाँ पर स्टिकी एंड्स बाइंड कर जाते हैं दोनों, जो वेक्टर डीएनए है फॉरेन जीन डीएनए यानी कि जीन ऑफ इंटरेस्ट, जैसे बाइंड करेंगे तो हमारा वो रिकॉम्बिनेंट डीएनए फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए फॉर्म हो जाएगा। अब ये वैसे एनसीईआरटी में अच्छे तरीके से मेंशन्ड है, आप जाके जो है चेक कर लीजिएगा अच्छे से। बाकी थोड़ा मैं जो फालतू का कचरा है उसको हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, अब फटाफट फटाफट कर लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा ये, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ थी तो मैंने इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लिया है, वो इसको भी मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है। बाकी आपको समझाने के लिए वो मैंने आपको बताया था। ये हमारा डीएनए लाइगेज एंजाइम होता है जो कि एडिशन करवाता है वेक्टर डीएनए और फॉरेन डीएनए में। आगे बढ़ते हैं, जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है उसकी नेमिंग देखते हैं। फर्स्ट लेटर क्या होता है, जीनस होता है ऑर्गेनिज्म का, फ्रॉम विच द एंजाइम, जो एंजाइम है जिस ऑर्गेनिज्म से प्रोड्यूस हुआ है उस उस ऑर्गेनिज्म का जीनस होता है फर्स्ट लेटर, ठीक है। सेकेंड एंड थर्ड लेटर क्या होता है, स्पीशीज़ होती है ऑफ विच ऑर्गेनिज्म जिससे वो एंजाइम प्रोड्यूस हुआ है। फोर्थ लेटर क्या होता है, नेम होता है स्ट्रेन का, और उसका जो स्ट्रेन है वो उसका नेम होता है, यानी कि वो कौन सा है, कौन से नंबर पर जो है वो डेवलप हुआ है, ठीक है। फर्स्ट डेवलप हुआ है या फिर इसके बाद उसकी जो स्ट्रेन होती है वो इसको डिनोट करती है। रोमन नंबर क्या होते हैं, यहाँ पर ऑर्डर ऑफ आइसोलेशन होते हैं, रोमन नंबर से हमें डिनोट डिनोट किया जाता है, ठीक है। सॉरी द जो स्ट्रेन है, number of name of the strain, वो हमारा जो है स्ट्रेन है वो ये नहीं होता है कि कौन से नंबर पे वो पब्लिश या फिर डेवलप हुआ है, वो होता है हमारा स्ट्रेन। जैसे कि for example Eco R one है, जो फोर्थ लेटर है हमारा आर, ये हमारा होता है स्ट्रेन। और ये रिको सॉरी ये हमारा, मैंने जैसे कि आपको बोला था कि आर जो है हमारा नंबर ऑफ पब्लिश पब्लिश है, जब वो पब्लिकेट हुआ था यानी कि डेवलप हुआ था तो वो नंबर है। तो ऐसा नहीं है, जो हमारा फोर्थ लेटर है वो होता है हमारा स्ट्रेन, जो हमारा लास्ट लेटर है वो होता है रोमन नंबर। और ये किसको डिनोट करता है, ये कब जो है आ, कौन से नंबर पर डेवलप हुआ, यानी कि फर्स्ट डेवलप हुआ, फर्स्ट जो है पब्लिकेट हुआ, इसको हम जो है रोमन नंबर से डिनोट करेंगे। जैसे कि देख लो Eco R one derived from E coli strain R, और it is the first to be discovered, ठीक है। और जो आर वन है वन, अब वन का मतलब है फर्स्ट डिस्कवर हुआ है ये, ठीक है। जैसे अगर दूसरा होता तो वो सेकंड डिस्कवर होता, ठीक है। आगे देखते हैं <clears throat> जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। देखिए जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस है वो क्या होता है, इसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, स्टार मार्क कर लीजिएगा फटाफट से। तो the fragments obtained after cutting with restriction enzymes are separated by using gel electrophoresis. अब जो फ्रेगमेंट होते हैं डीएनए के वो कट कर लिए जाते हैं रेस्ट्रिक्शन एंजाइम की वजह से, और उनको सेपरेट करने के लिए जो डीएनए फ्रेगमेंट्स होते हैं, जैसे कि अगर हम देखें तो जब हम हमारे जब हमें डीएनए के फ्रेगमेंट्स मिल जाएंगे, ठीक है, डीएनए के हमें फ्रेगमेंट मिल जाएंगे, वेक्टर डीएनए के साथ हम जब जीन ऑफ इंटरेस्ट ऐड करेंगे तो हमें डीएनए के फ्रेगमेंट मिलेंगे in form of recombinant DNA. So recombinant DNA में हमें जो है इनके जो डीएनए फ्रेगमेंट्स होते हैं उनको हमें सेपरेट कराने के लिए जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का यूज करना है, ठीक है। तो अब देखते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है। तो electric field is applied to the electrophoresis matrix. जो जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस है उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड जो है अप्लाई किया जाता है इलेक्ट्रोफोरेसिस मैट्रिक्स में, कॉमनली कॉल्ड हम इसको बोलते हैं agarose gel, and negatively charge DNA जो है वो मूव करते हैं टुवार्ड्स द एनोड, यानी कि positive side of this agarose gel, यानी कि जो एगरोजेल है उसमें पॉजिटिव साइड की तरफ जो एगेरोजोल एगेरोजेल होती है वो कुछ इस टाइप होती है, यहाँ पर उसका पॉजिटिव साइड होता है और यहाँ पर उसका नेगेट नेगेटिव होता है, नेगेटिव होता है, ठीक है। और यहाँ पर उसके वेल्स भी होते हैं जिनमें हम डीएनए फ्रेगमेंट्स रखते हैं, और फिर यहाँ पर डीएनए हमें देखने को मिलते हैं। बहुत सारी जो चीज़ें होती है वो होती है, जैसे कि मान लीजिए जो ज़्यादा जो है स्मॉलर फ्रेगमेंट होते हैं वो ज़्यादा इधर दूर जाते हैं, यानी कि नेगेटिव साइड में जाते हैं, ज़्यादा जो है फर्दर मूव करते हैं जो जो छोटे पार्टिकल, जो छोटे फ्रेगमेंट होते हैं, तो इस टाइप से कुछ होता है। और जो डीएनए जो फ्रेगमेंट है वो पॉजिटिव की तरह जो है हमारे इधर जाते हैं। इसको मिटा देते हैं।
आगे देखते हैं fragment separate according to their size by sieving properties of agarose gel, smaller the fragment farther it moves. जैसा कि मैंने आपको बताया, जो ज़्यादा स्मॉलर होते हैं वो ज़्यादा दूर जाते हैं। Staining dye such as ethidium bromide followed by exposure to UV radiations are used to visualize the DNA fragment. अब देखो यार ये स्टेनिंग डाई क्या होती है। अब देखो जो हमारा स्टेनिंग डाई है उसका क्या रोल है। जो डीएनए फ्रेगमेंट होते हैं उनको ये एक्सपोज करता है, यानी कि जो डीएनए फ्रेगमेंट इतने ज़्यादा जो है छोटी साइज़ के होते हैं जिनको हम नेकेड आई से नहीं देख सकते हैं, तो उनको अगर जब हमें सेपरेशन में हम उनको देखना है तो जो स्टेनिंग डाई होती है ना, जो जैसे कि हम स्टेनिंग डाई का एग्जांपल लें तो एथिडियम ब्रोमाइड होता है, तो followed by exposure to UV radiation, ये जो एथिडियम ब्रोमाइड है इसको हम जो है डीएनए फ्रेगमेंट्स के साथ जो है ऐड करते हैं, और जब हम इस पर यूवी रेडिएशन डालते हैं तो हमें डीएनए फ्रेगमेंट देखने को मिलते हैं। अब जो डीएनए फ्रेगमेंट है are visible as bright orange coloured bands in the agarose matrix. जैसे ही हम स्टेनिंग डाइज इनके साथ ऐड करते हैं और जब हम यूवी रेज इन पर पास कराते हैं तो हमें एक ऑरेंज कलर की लाइट देखने को मिलती है और इस कलर बैंड देखने को मिलते हैं जो कि डीएनए फ्रेगमेंट को जो है हमें बताते हैं, डिनोट करते हैं, शो करते हैं। These bands are cut from the agarose gel. जो बैंड हमें दिखेंगे वहाँ पर हम कट लगा के इनको एक्सट्रैक्ट कर लेंगे जेल से, जेल पीस से, और इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं इल्यूशन। ठीक है, DNA fragments are purified and these purified DNA fragments are used in constructing recombinant DNA. अब जो रिकॉम्बिनेंट, जो जैसे कि मैंने आपको बताया था जीन ऑफ इंटरेस्ट होता है, जीन ऑफ इंटरेस्ट मैंने आपको एक बात बताई थी पहले, तो ये जो डीएनए फ्रेगमेंट होते हैं वो हमारे जो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए नहीं होता है, सॉरी रिकॉम्बिनेंट डीएनए नहीं होता है, मैंने आपको पहले बताया था तो थोड़ा उसमें मिस्टेक था। एक बार आप इसको जो है मैं आपको दोबारा समझा देता हूँ। जो डीएनए फ्रेगमेंट होते हैं ना वो किसके होते हैं, वो होते हैं हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट के। हमें जीन ऑफ इंटरेस्ट कहाँ से मिल रहा है? देखो सबसे पहले एक बार सोचो जीन ऑफ इंटरेस्ट तुम्हें कहाँ से मिला और सिंगल जीन ऑफ इंटरेस्ट कहाँ से मिलेगा, उसको सेपरेट। देखो जो डीएनए फ्रेगमेंट होते हैं ना उसमें से हमें ऐसा एक जीन ढूंढना होता है जो हमारे काम का है, लेकिन अगर हम उसको ढूंढना चाहते हैं तो हमें उसको सेपरेट कराना पड़ेगा। अब सेपरेट कराना पड़ेगा तो उसमें हमें जीन ऑफ इंटरेस्ट देखकर निकालना पड़ेगा। तो जो जीन ऑफ इंटरेस्ट वेक्टर के साथ फॉर्म करके रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाता है वो एक अलग प्रोसेस है, लेकिन फर्स्टली हमें जीन ऑफ इंटरेस्ट मिला कहाँ से, जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है वो भी हमें एक डीएनए से ही मिलता है। तो डीएनए है उसको हम सेपरेट कर लेंगे फ्रेगमेंट्स में। अब हमें पता नहीं है कि कौन सा जो है हमारा काम का जो है जीन ऑफ इंटरेस्ट है, तो उसके लिए हम एगेरोज जेल का यूज़ करेंगे, यूवी रेडिएशन डालेंगे और उसके साथ जो है इथी जो हमारी होती है, जैसे कि ऊपर लिखा है इथिडियम ब्रोमाइड को हम उसको मिलाएंगे और हमें ऑरेंज बैंड देखेंगे। अब वहाँ पर हम कट लगा के उनको निकाल लेंगे, एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, उसको हम इल्यूशन बोलते हैं। और जो डीएनए फ्रेगमेंट है जो हम एक्सट्रैक्ट करेंगे अब वो जो है प्यूरिफाइड होते हैं। DNA fragments are purified and this purified DNA fragments are used in constructing recombinant DNA. और ये जो प्यूरिफाइड डीएनए फ्रेगमेंट होते हैं वो हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट कहलाते हैं और ये हमारे काम आते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए कंस्ट्रक्ट करने में। ठीक है, आगे देखते हैं। अब क्लोनिंग वेक्टर्स क्या होता है, ये भी एक इम्पोर्टेंट और अच्छा टॉपिक है। ठीक है, recombinant DNA and host as tools of RDT. Cloning vectors क्या होता है, plasmids and bacteriophages are commonly used as cloning vector. Plasmid और बैक्टीरियोफेज जो है क्लोनिंग वेक्टर के लिए कॉमनली यूज होते हैं। Both of these have the ability to replicate within the bacterial cells independent of chromosome DNA. अब जो दोनों के पास एक एबिलिटी है कि ये बैक्टीरियल सेल्स के अंदर जो है रेप्लिकेट करेंगे इंडिपेंडेंटली, बिकॉज इनके पास जो है क्रोमोसोमल डीएनए होता है। ठीक है, बोथ ऑफ दीज जो है, एक बार मैं आपको दोबारा समझाता हूँ, जो दोनों हैं ये रेप्लिकेशन करते हैं बैक्टीरियल सेल के अंदर जो है, और ये इंडिपेंडेंट होते हैं क्रोमोसोमल डीएनए के। क्या होता है क्रोमोसोमल डीएनए, वो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। जो हमारा बैक्टीरियल सेल है उसमें प्लाज्मिड भी होता है, तो प्लाज्मिड के पास एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है, और जो बैक्टीरियल सेल है उसके साथ उसके पास एक अलग क्रोमोसोमल डीएनए होता है जो कि उसके जीनोम में प्रेजेंट होता है। दो होते हैं, तो जो बैक्टीरिया में प्रेजेंट क्रोमोसोमल डीएनए है उसके ऊपर डिपेंड नहीं होता है हमारा प्लाज्मिड। प्लाज्मिड के पास अलग से एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है। ठीक है, तो ये इंडिपेंडेंट है बैक्टीरियल सेल के क्रोमोसोमल डीएनए के लिए। ठीक है, ये इंडिपेंडेंट है उसका, और ये अपने हिसाब से रेप्लिकेट करता है क्योंकि इनके पास ओ आर आई यानी कि ओ आर आई भी प्रेजेंट है जो कि हमारी रेप्लिकेशन को इनिशिएट कर रही है। तो ये पूरी तरीके से बैक्टीरियल सेल के क्रोमोसोमल डीएनए से इंडिपेंडेंट है। बैक्टीरियोफेजेस क्या होता है, have high copy number of genome within the bacterial cell. अब जो है बैक्टीरियोफेजेस का जो है high copy high high copy number होता है जीनोम में बैक्टीरियल सेल में। ठीक है, प्लाज्मिड क्या होता है, में है one to two copy number to fifteen to hundred copy number per cell. पर बैक्टीरियल सेल में इसकी जो है वन से टू से लेकर फिफ्टीन टू हंड्रेड कॉपीज़ देखने को मिलती है, और बैक्टीरियोफेजेस की हाई कॉपी नंबर देखने को मिलता है जीनोम में बैक्टीरियल सेल के अंदर। ठीक है, आगे देखते हैं। If foreign DNA is linked to this vector, अगर जब gene of interest G O I vector के साथ लिंक कर जाता है इन वेक्टर के साथ, then it is multiplied to the number equal to the copy number of vector. Then जो हमारा फॉरेन डीएनए है वो भी रेप्लिकेट करेगा, वो भी मल्टीप्लाई करेगा उतने ही नंबर में जितने नंबर में हमारा वेक्टर जो है कॉपी बना रहा है, वेक्टर मल्टीप्लाई कर रहा है, सेम नंबर होगा हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट का भी। Features present in the vector itself help in the easy isolation of recombinant from the non recombinant. जो फीचर प्रेजेंट होते हैं वेक्टर में वो इटसेल्फ उसके लिए हेल्प करते हैं for easy isolation of recombinants from the non recombinant. जो फीचर प्रेजेंट होते हैं ना वेक्टर में, वो उसकी हेल्प करते हैं कि जो नॉन रिकॉम्बिनेंट होते हैं और रिकॉम्बिनेंट होते हैं, नॉन रिकॉम्बिनेंट और रिकॉम्बिनेंट का मिक्सचर होता है, तो इन दोनों को सेपरेट, इन दोनों को आइसोलेट करने में, इन दोनों को अलग अलग करने में रिकॉम्बिनेंट हमारे काम के होते हैं। और रिकॉम्बिनेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट को अलग करने के लिए जो है ये इसमें एक फीचर होता है। आगे देखते हैं components of plasmid cloning vector. ये एक डायग्राम है, इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, तो ये इसको एक बार आप देख लेना। तो क्या है ये, क्या है ये, क्या है ये देख सकते हैं ये क्या है। तो बेसिकली यहाँ पर क्या होता है, ये होता है हमारा होस्ट, ये होती है हमारी एम्पीसिलिन रेसिस्टेंट जीन, ये होती है हमारी टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन, ये होती है हमारी ओ आर आई यानी कि ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, और ये होती है हमारी आर ओ पी जिसको हम प्रोटीन भी बोलते हैं। तो ये हैं हमारे, क्या है ये, रेस्ट्रिक्शन साइट्स है, रेस्ट्रिक्शन साइट्स या फिर एंजाइम्स और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स, ठीक है। ये, ये भी, ये भी ठीक है। तो इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं, ठीक है। ये रेस्ट्रिक्शन साइट और रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है। आगे देखते हैं origin of replication O R I. तो replication start from O R I, any fragment of D N A when linked to O R I can be made to replicate. जब कोई भी fragment of D N A link कर जाता है हमारे ओ आर आई के साथ तो वो रेप्लिकेट कर देता, कर लेता है, यानी कि वो, अ, जो है रेप्लिकेशन के लिए बन जाता है, ठीक है। रेप्लिकेशन वो स्टार्ट कर सकता है अपनी, विदाउट इट कांट पॉसिबल, ठीक है। With the help of this genetic engineer may control copy number of the recombinant DNA to recover a high number. Suitable origin of replication must be chosen. With the help of this, इसकी वजह से जो, अ, इसकी वजह से, इसकी हेल्प की वजह से जो जेनेटिक इंजीनियर में कंट्रोल, जो जेनेटिक इंजीनियर होता है वो कंट्रोल कर लेता है copy number of recombinant DNA की to recover a high number, suitable origin of replication must be chosen. और to recover a high number, high number recover करने के लिए जो है हमें सूटेबल ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन की आवश्यकता है, इसको चूज़ करने की आवश्यकता है। आगे देखते हैं सेलेक्टेबल मार्कर क्या होता है। These genes help to select recombinants over non recombinant. जैसा कि मैंने आपको बोला था जो रिकॉम्बिनेंट होते हैं वो हमारे काम के हैं, तो जो नॉन रिकॉम्बिनेंट होते हैं, अ, तो नॉन रिकॉम्बिनेंट में से रिकॉम्बिनेंट अलग कर लेता है, और जब अलग हो जाते हैं तो जिन जीन की वजह से ये अलग होते हैं उन जीन को हम जो है क्या बोलते हैं, सेलेक्टेबल मार्कर। सेलेक्टेबल मार्कर क्या होता है? The genes help to select recombinants over non recombinant. ये जो है जीन्स हेल्प करते हैं नॉन रिकॉम्बिनेंट में से रिकॉम्बिनेंट अलग करने के लिए। Antibiotic resistant genes such as ampicillin resistant gene, tetracycline resistant gene serve as selector markers usually. जैसे कि मैंने आपको बोला था जो एम्पीसिलिन रेजिस्टेंट जीन है और जो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन है, ये हमारे एक सेलेक्टर मार्कर की तरह जो है सर्व की जाते हैं। क्लोनिंग साइट्स क्या होता है? The sites refer to the recognition site. ये साइट जो है रेफर करती है रिकॉग्निशन साइट की। रिकॉग्निशन साइट हमने जैसा कि पढ़ा था पहले, पैलिंड्रोमिक साइट भी बोलते हैं उसको हम। रिकॉग्निशन साइट क्या होती है, जिनको हम आगे से पढ़े या फिर पीछे से पढ़े वो बात बराबर ही है, जैसा कि मैंने आपको पहले समझाया था। For restriction enzyme such as Eco R one, Hind third, P V U first, B A M H first. ठीक है, जो दी साइट होती है, ये जो साइट है वो रेफर करती है रिकॉग्निशन साइट को फॉर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम, जैसे सच एज ये एग्जांपल है। These are the site where restriction enzyme cut the DNA. ये वो साइट्स हैं जहाँ पर जो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है वो कट लगाता है। Cloning process becomes completed when more than one recognition site are present. Cloning process complete हो जाती है जब एक से ज़्यादा रिकॉग्निशन साइट जो है प्रेजेंट होती है, कंप्लीट तभी होती है। Therefore ligation is carried out only the at the restriction sites present on the antibiotic resistance gene. Ligation is carried out only at the restriction site. जो लाइगेशन होता है डीएनए लाइगेज एंजाइम की वजह से वो जो है हमारा निकल के बाहर आता है, out only the restriction site present on the antibiotic resistance gene. तो इसका जो मतलब है वो क्या है, देखो समझने की कोशिश करते हैं एक बार फिर से। Ligation is carried out only the at the restriction site present on the antibiotic resistance gene. जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन के ऊपर रेस्ट्रिक्शन साइट्स होती है उसमें जो है ये लाइगेशन कराता है। ठीक है, लाइगेशन कहाँ पे होता है? लाइगेशन होता है जहाँ पर जो रेस्ट्रिक्शन साइट प्रेजेंट होती है एंटीबायोटिक जीन्स के ऊपर, वहाँ पर जो है लाइगेशन ये होता है। ठीक है, आगे देखते हैं। How antibiotic resistant genes help in selecting recombinant. तो सपोज टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंट जीन है, has B M H one recognition site, यानी कि बी एम एच वन जो है यहाँ पर हमारा रिकॉग्निशन साइट है।
टेट्रासाइक्लिन जीन के पास। अब जो बी एम एच वन है इज़ यूज़ फॉर रेस्ट्रिक्शन, ये रेस्ट्रिक्शन के लिए यूज होगी। And foreign D N A fragment is inserted within the tetracycline gene. और जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है, जीन ऑफ इंटरेस्ट का जो फ्रेगमेंट है वो इंसर्ट किया जाएगा टेट्रासाइक्लिन जीन के अंदर, ठीक है। हेंस टेट्रासाइक्लिन जो है resistance is not present in the recombinant. जो टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस है वो प्रेजेंट नहीं है रिकॉम्बिनेंट में, ठीक है। तो recombinants will grow on the media containing ampicillin. जो रिकॉम्बिनेंट है उनको ग्रो कराया जाएगा हमारे एम्पीसिलिन कंटेनिंग मीडिया में, but will die on media containing tetracycline. लेकिन वो डाई हो जाएंगे, मर जाएंगे टेट्रासाइक्लिन कंटेनिंग जो टेट्रासाइक्लिन कंटेनिंग एरिया में, मीडिया में। On the other hand non recombinant will grow on medium containing. On other hand दूसरे अगर हम पार्ट में देखें तो जो नॉन रिकॉम्बिनेंट है वो ग्रो करेंगे एम्पीसिलिन कंटेनिंग मीडियम में, as well as on medium containing tetracycline. ये दोनों टाइप, टाइप के जो, अ, हमारे एम्बियंस होते हैं, जो दोनों टाइप के मीडियम होते हैं टेट्रासाइक्लिन और हमारे एम्पीसिलिन, इनमें ग्रो कर जाएंगे नॉन रिकॉम्बिनेंट। लेकिन रिकॉम्बिनेंट हमारे सिर्फ एम्पीसिलिन में ग्रो करेंगे, नॉट फॉर टेट्रासाइक्लिन मीडियम, ठीक है। इन दिस वे इसी प्रकार जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है वो हेल्प करता है हमारा, अ, ट्रांसफॉर्मेंट सेलेक्ट करवाने में, ट्रांसफॉर्मेंट सेलेक्ट कराने में ये हमारी हेल्प करता है। हाँ, तो दोबारा से कंटिन्यू करते हैं। तो ऑलरेडी 53 मिनट्स की जो है वीडियो हो चुकी है, लेक्चर हो चुका है, और अब ज़्यादा जो है बड़ा पोर्शन है नहीं, फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं। Alternate selectable marker, alternate selectable का मार्कर क्या होता है? ये जो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट जीन होता है इसके अलावा जो है यूज़ करने वाले जो अल्टरनेट होते हैं, अल्टरनेटिव्स होते हैं, इनको हमें अल्टरनेटिव मार्कर्स जो है, अ, होते हैं ये, ठीक है। अल्टरनेटिव मार्कर्स जो है यूज किए जाते हैं, अ, अगर जब एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस से हट के बात करें, यानी कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन के अलावा अगर हम यूज़ करना चाहें तो हम अल्टरनेटिव मार्कर्स को यूज कर सकते हैं। One of them is gene coding for beta galactosidase. ये क्या है हमारा बीटा गैलेक्टोसाइडेज है। हाँ, एक बार मैं जो है आपको कंफर्म करके बताता हूँ कि ये हमारा बीटा गैलेक्टोसाइडेज ही है ना।
हाँ तो ये हमारा बीटा गैलेक्टोसाइडेज है, ठीक है। तो जब फॉरेन जीन इंसर्ट किया जाता है हमारे बीटा गैलेक्टोसाइडेज में, ठीक है, बीटा गैलेक्टोसाइडेज जीन में, the enzyme beta galactosidase gets inactivated, internal inactivation होता है। जब एंजाइम जो है हमारा बीटा गैलेक्टोसाइडेज, देखो जो फॉरेन जीन होता है, जीन ऑफ इंटरेस्ट, जब वो इंसर्ट किया जाता है बीटा गैलेक्टोज जीन में, तब जो बीटा गैलेक्टोसाइडेज एंजाइम है वो इनएक्टिवेट हो जाता है, इंटरनल इनएक्टिवेशन। या अब ये आगे बढ़ेंगे क्या होता है ये, then the bacteria then the bacteria are grown on a chromogenic substrate, और जो बैक्टीरिया है वो क्रोमोजेनिक सबस्ट्रेट पर जो है ग्रो करेंगे, ठीक है। Non recombinants will produce blue colour colonies, colonies जो नॉन रिकॉम्बिनेंट होते हैं वो प्रोड्यूस क्या करेंगे, ब्लू कलर की कॉलोनीज, और जो रिकॉम्बिनेंट होते हैं वो प्रोड्यूस करेंगे कलरलेस कॉलोनीज। आगे देखते हैं cloning vectors for plants and animals. T I plasmid होता है tumour inducing plasmid, refers to the plasmid of Agrobacterium tumefaciens. अब जो टी आई प्लाज्मिड होता है, जो बैक्टीरिया होता है एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियंस, इसमें से जो है ये निकाला जाता है टी आई प्लाज्मिड, ठीक है। अब जो ए ट्यूमेफेशियंस है ये क्या है, प्लांट का पैथोजन है। It produces tumours in the plants and it infects. जो आ, हमारा एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमेफेशियंस है ये प्लांट में जो है ट्यूमर प्रोड्यूस करता है और प्लांट को इन्फेक्ट कर देता है। T I plasmid can be modified into a cloning vector by removing the genes responsible for pathogenicity. T I plasmid को हम मॉडिफाई करेंगे इनटू अ क्लोनिंग वेक्टर में ये मॉडिफाई करेंगे, और, और ये मॉडिफाई कैसे होगा, बाय रिमूविंग द जीन्स. हम रिमूव कर देंगे टी आई प्लाज्मिड में से ऐसे जीन जो कि पैथोजेनिसिटी को कोज करेंगे, यानी कि जो बीमारी को, डिजीज़ को कोज करेंगे, ऐसे जीन जो है उसमें से हम निकाल देंगे और टी आई प्लाज्मिड को जो है हम जो है रेजिस्टेंट बना देंगे पैथोजेनिसिटी का, ठीक है, और मॉडिफाई कर देंगे इसको क्लोनिंग वेक्टर में। रेट्रोवायरस क्या है, रेट्रोवायरस हमने पढ़ा है। रेट्रोवायरस जो है होता है आ, हमारा, हमने जैसे कि ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज़ में भी पढ़ा है, आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा रेट्रोवायरस, ठीक है। These are the viruses that infect animals. ये ऐसे वायरस होते हैं जो एनिमल्स को इन्फेक्ट कर लेते हैं और प्रोड्यूस करते हैं कैंसर इन एनिमल्स, और ये कैंसर प्रोड्यूस करते हैं एनिमल्स में। Retrovirus can be disarmed to be use as a cloning vector. अगर हम इसको क्लोनिंग वेक्टर की तरह यूज़ करेंगे तो हमें इसको पहले डिसआर्म करना पड़ेगा, ठीक है। इसको हमें फर्स्ट इसकी जो शक्तियाँ हैं हमें इसको ख़त्म करनी पड़ेगी, इसकी जितने भी अंदर के जो जीन हैं जो पैथोजेनिसिटी क्रिएट करेंगे, जो ट्यूमर इंड्यूस करेंगे।
उसको हमें जो है सबसे पहले इसको न्यूट्रल करना पड़ेगा, इसको डिसार्म करना पड़ेगा। कॉम्पिटेंट होस्ट क्या होता है? कॉम्पिटेंट होस्ट क्या है? कॉम्पिटेंट होस्ट रेफर करते हैं उन बैक्टीरियल सेल्स को जिनके पास एबिलिटी होती है to take up the vector containing recombinant DNA. अब ये क्या है प्रोसेस आके समझते हैं अच्छे से। मेथड्स होते हैं to introduce recombinant DNA into competent host. देखो कॉम्पिटेंट होस्ट ऐसे होते हैं, ऐसे होस्ट है जो ऐसे बैक्टीरियल सेल होते हैं जिनमें एबिलिटी होती है वेक्टर के जो to take up the vector recombinant containing recombinant DNA. तो इसको कैसे समझते हैं हम, कॉम्पिटेंट होस्ट क्या होते हैं? देखो ये जो बैक्टीरियल सेल्स होते हैं वो उनको ट्रीट किया जाता है डाइवेलेंट कैटायंस जैसे कि कैल्शियम टू प्लस, देन इनके साथ जो हम जैसे डाइवेलेंट कैटायंस के साथ ट्रीट करेंगे तो दीज सेल्स जो है are incubated with recombinant DNA. Recombinant DNA के साथ हम इसको, इसके साथ जो है इंक्यूबेट करेंगे आइस पर, फॉलोड बाय हीट शॉक। फिर उसके बाद हम इसको हीट शॉक देंगे 42 डिग्री का, देन फिर से आइस पर रख देंगे। By this bacteria are able to take up recombinant DNA. इसकी वजह से क्या होगा, जो बैक्टीरियल सेल है वो रिकॉम्बिनेंट डीएनए को डायरेक्टली अपने अंदर ले लेंगे, क्योंकि इसके अंदर जो है बैक्टीरिया के अंदर ट्रांजिएंट पोर्स क्रिएट हो जाएंगे, जिसकी वजह से रिकॉम्बिनेंट डीएनए डायरेक्ट जो है बैक्टीरिया के अंदर चला जाएगा। ठीक है, अ, ये एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें हमें जो है डायरेक्टली अगर हमें हमारे रिकॉम्बिनेंट डीएनए को बैक्टीरिया के अंदर भिजवाना है, एंटर करवाना है, तो ये कॉम्पिटेंट होस्ट जो है एंटर करवा सकते हैं। ठीक है, वेक्टर को जो है ये एंटर करवा सकते हैं अंदर कंटेनिंग रिकॉम्बिनेंट डीएनए। अब माइक्रो इंजेक्शन क्या होता है? Recombinant DNA is directly injected into the nucleus of animal cell. जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है इसको हम डायरेक्टली ट्रांसफर कर सकते हैं एनिमल के सेल में by micro injection. Micro injection के थ्रू हम डायरेक्टली एनिमल सेल के न्यूक्लियस में इसको ट्रांसफर कर देंगे। ये माइक्रो इंजेक्शन होता है। और फर्स्ट प्रोसेस हमने देख ही ली। Second micro injection. Biolistics gene gun क्या होती है? जीन गन क्या करती है, जो सेल्स होते हैं ना, cells are bombarded. So cells जो प्लांट के सेल होते हैं, ये वैसे बेसिकली प्लांट्स के लिए होती है। तो प्लांट के सेल पर जो है बॉम्बार्डमेंट होती है with high velocity micro particles of gold और टंगस्टन। जो माइक्रो पार्टिकल होते हैं गोल्ड और टंगस्टन के, वो हाई वेलोसिटी के साथ जो है वेलोसिटी के साथ बॉम्बार्ड किए जाते हैं सेल्स पर, इनके प्लांट के सेल्स पर, ताकि जो है वो अंदर एंटर कर जाए उसके, किसके, प्लांट सेल में। Disarmed vector as in case of Agrobacterium tumefaciens and retrovirus. जो डिसआर्म्ड वेक्टर होते हैं जैसे कि एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमीफेशियंस एंड रेक्टो रेट्रोवायरस। क्या होता है कि इनमें जो जीन होते हैं ना, जैसे कि मैंने आपको पहले समझाया था, वो कैंसर कोजिंग होते हैं या फिर इनमें जो जीन होते हैं वो पैथोजेनेसिटी क्रिएट करते हैं। तो इनको हम न्यूट्रल कर देंगे, इनको डिसार्म कर देंगे और इनमें हमारी मनपसंद जो जीन होती है, जो जीन ऑफ इंटरेस्ट होती है, इनमें इंड्यूस करवाएंगे और ये हमारे लिए काम करेंगे, ना कि ये ऐसी डिजीज़ कोज करेंगे जो कि बहुत ज़्यादा हार्मफुल होती है, ठीक है, इन ह्यूमन लाइफ। तो process of R D T, recombinant D N A technology की प्रोसेस देखते हैं। आइसोलेशन ऑफ जेनेटिक मटेरियल, तो आइसोलेशन कैसे होती है? For the process of R D T, D N A must be available in its pure form. जो आर डी टी प्रोसेस के लिए जो है डी एन ए एक प्योर फॉर्म में अवेलेबल होना चाहिए। First of all cells are treated with specific chemical to break up open the cells to release cellular components such as DNA, RNA, proteins, और this is done by enzymes such as lysozymes, cellulase and chitinase. First of all क्या होता है, जो सेल्स हैं उनको ट्रीट किया जाता है किसी स्पेसिफिक केमिकल्स जैसे कि लाइसोजाइम, सेल्यूलेज और काइटिनेज, और इनकी वजह से जो है इन एंजाइम्स की वजह से जो डीएनए आरएनए होती है, कोटिंग्स होती है, प्रोटीन्स होते हैं, ये जो है ब्रेक अप ब्रेक ओपन होते हैं, मतलब यानी कि ये ब्रेक हो जाते हैं, ओपन हो जाते हैं, बिल्कुल इनका सेल पूरा ओपन हो जाता है इन एंजाइम्स की वजह से। और ये एंजाइम्स जो है तरह तरीके के जो ऑर्गेनिज्म के लिए अलग अलग होते हैं, जैसे फंग फंजाई के लिए काइटिनेज, प्लांट के लिए सेल्यूलेज और बैक्टीरिया के लिए बैक्टीरियल सेल। तो इन जो एंजाइम है इनकी वजह से डीएनए आरएनए अलग अलग हो जाते हैं, सेल्यूलर कंपोनेंट ब्रेक हो जाते हैं, ठीक है। कंटेमिनेंट सच एज आरएनए, जैसे कि जो आरएनए होता है contaminant and proteins are digested with the help of ribonuclease and protease. जो प्रोटीजेज एंजाइम होता है, जो यानी कि जो प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, और जो राइबोन्यूक्लियस होता है वो आरएनए को क्या करता है, हमारे डाइजेस्ट करता है, ठीक है। आगे देखते हैं, addition of chilled ethanol ultimately precipitate out the purified DNA which can be seen as collection of fine fine threads in the suspension. जो चिल्ड इथेनॉल का जब एडिशन होता है तो वो अल्टीमेटली प्रेसिपिटेट प्रेसिपिटेट कर देता है डीएनए को प्यूरिफाइड फॉर्म में, और जिसकी वजह से हमें जो है हमारे फाइन थ्रेड्स की कलेक्शन देखने को मिलती है, ठीक है। आगे देखते हैं, cutting of DNA at specific location. जो डीएनए है is cut into fragments, DNA fragment में कट हो जाता है with the help of restriction enzyme. Fragments generated after restriction are isolated with the help of gel electrophoresis. तो जो डीएनए है वो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के बाद कट होने के बाद जो फ्रेगमेंट होते हैं वो अलग अलग कर देता है जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस की वजह से, और जिससे हमें जीन ऑफ इंटरेस्ट मिल जाता है। Recombinant DNA is obtained By hybridizing gene of interest with help of with vector with help of enzyme DNA ligase. तो डीएनए लाइगेज एंजाइम होता है वो जीन ऑफ इंटरेस्ट और वेक्टर को ऐड कर देता है, लाइगेट कर देता है, और जिसकी वजह से हमें रिकॉम्बिनेंट डीएनए मिल जाता है। आगे देखते हैं पॉलीमर पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको भी एक स्टार मार्क कर लेना, ठीक है। तो recombinant DNA can be amplified by PCR. जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो एम्पलीफाई किया जाता है पीसीआर के द्वारा। पीसीआर क्या होता है? Polymerase chain reaction. अब पीसीआर का मेनली वर्क क्या है? Several identical copies it can be synthesized in vitro. In vitro condition में रिकॉम्बिनेंट डीएनए की सेवरल आइडेंटिकल कॉपीज जो है ये बना देता है। इसमें टू सेट ऑफ प्राइमर्स होते हैं। प्राइमर्स क्या होता है? Chemically synthesized oligonucleotide stretches that are complementary to a region of DNA. ये जो है केमिकली सिंथेसाइज्ड जो है ओलिगोन्यूक्लियोटाइड स्ट्रेचेस होते हैं जो कि कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं in a specific region of DNA. और ओलिगोन्यूक्लियोटाइड यानी कि ये 19 से 23 जो है इसमें न्यूक्लियोटाइड होते हैं प्राइमर्स में, ठीक है। और enzyme DNA polymerase and deoxy nucleotides added. जो एंजाइम डीएनए पॉलीमरेज होता है और डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड होते हैं वो इसमें ऐड होते हैं। तो डीएनए पॉलीमरेज को हम टेक डीएनए पॉलीमरेज भी बोल सकते हैं, टेक डीएनए पॉलीमरेज। आगे मैंने कर लेना, टेक डीएनए पॉलीमरेज, ठीक है। आगे देखते हैं पीसीआर जो है कंसिस्ट करता है डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम का एक नाम था हमारा टी टेक, टी ए क्यू। आगे देखते हैं ये पीसीआर तीन स्टेप्स में कंप्लीट होता है, डीनेचुरेशन, एनीलिंग और एक्सटेंशन। एनीलिंग जो है मैं आपको डायग्राम में समझा दूंगा। डीनेचुरेशन क्या होता है? Double helical DNA denaturated by providing high temperature, ठीक है। DNA polymerase does not get degraded in such high temperature since the DNA polymerase used in reaction is thermostable as it is isolated from thermophilic bacteria Thermus aquaticus, Taq, जैसे कि मैंने आपको बताया था टेक डीएनए, ठीक है। तो डीनेचुरेशन कैसे होता है, सबसे पहले उसको हम एक, मैं आपको डायग्राम समझाऊंगा तो आपको अपने आप जो है ये लाइन समझ में आने लग जाएगी। आप इसको बाद में पढ़िएगा, अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाएगी। मैं आपको डायग्राम पहले क्लियर कर देता हूँ, इसको देख लेंगे बाद में। एक्सटेंशन क्या होता है? रेप्लिकेशन ऑफ डीएनए होता है इन विट्रो कंडीशन में, और this cycles repeated several times to generate up to one billion identical copy. और जो डीनेचुरेशन, एनीलिंग और एक्सटेंशन होती है, ये साइकिल जो है जो है चलती रहती है, कंटिन्यूसली चलती रहती है। तो कंटिन्यूसली इसके चलने से जो है जो है ये एक बिलियन से ज़्यादा रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रोड्यूस कर देती है, एम्पलीफाई कर देती है। अब आगे देखते हैं, तो भाई जो हमारा डीएनए है, डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है, उसके हमें दिख जाते हैं डबल स्ट्रैंड, ठीक है।
तो डबल स्ट्रैंड डीएनए है तो इसमें जो है हमें five prime to three prime और एक three prime to five prime दिख जाता है, ठीक है। अब इसको हीट कराएंगे हम, ठीक है। तो डीनेचुरेशन में जो है हीट होएगा कम से कम 94 डिग्री सेल्सियस के आसपास, ठीक है। हाँ, तो 94 डिग्री के आसपास ही हम हीट कराने वाले हैं इसको। और फिर उसके बाद जो दोनों डीएनए स्ट्रैंड है वो सेपरेट हो जाएंगे, ठीक है। अब जो इनके स्पेसिफिक पोजीशन है यहाँ पर जो है क्या होता है, यहाँ पर एनीलिंग होगी, हमारी एनीलिंग होगी। अब वो एनीलिंग में क्या होता है कि जो ये 40 टू 60 डिग्री सेल्सियस पर होती है, 40 टू 60 डिग्री सेल्सियस पर। और जो प्राइमर्स होते हैं वो एनील कर देते हैं टेम्पलेट्स को, primers anneal to the template DNA in gene of interest area. Primers क्या है, एनील कर देते हैं टेम्पलेट्स को, टेम्पलेट डीएनएस को, और ये किस एरिया में करते हैं, जीन ऑफ इंटरेस्ट एरिया में, जैसे कि आपको दिख रहा है। अब इसके बाद जो डीएनए पॉलीमरेज है, जिसको हम डी टेक पॉलीमरेज भी बोलते हैं, प्लस डीऑक्सीन्यूक्लियोटाइड्स, ये क्या करते हैं आगे जो इसको ले जाते हैं और एक्सटेंशन एलोंगेशन प्रोसेस होती है। अब एक्सटेंशन एलोंगेशन प्रोसेस क्या होती है, by using Taq DNA polymerase, जैसे कि यानी कि मैंने आपको बताया टेक डीएनए पॉलीमरेज की वजह से होती है ये। और इसकी वजह से जो है हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं जो हमारा थर्मोफिलिक ऑर्गेनिज्म होता है थर्मस एक्वेटिकस, ठीक है। तो थर्मोफिलिक जो हमारा ऑर्गेनिज्म है थर्मस एक्वेटिकस, इसको हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। और यही साइकिल जैसे कि आप देख पा रहे हैं, यही साइकिल हमारी जो है बार बार जो है यही साइकिल चलेगी, जिसकी वजह से ये वन बिलियन टाइम की जो है ये कॉपीज़ हमारी क्रिएट कर देगा, ठीक है। तो इसकी वजह से जो हमारी डीएनए की कॉपीज़ है वो की क्रिएट हो जाएगी। देख लो, several identical copies it can be synthesize in vitro and ये सब तरीके की प्रोसेस है। तो यहाँ पर देख लेते हैं इन डेफिनेशंस को दोबारा। डबल हेलिकल डीएनए जो है is denaturated by providing high temperature, जैसे कि 94 degree Celsius. DNA polymerase do not degraded in such temperature since the DNA polymerase used in this reaction thermostable as it is isolated from thermophilic bacteria. Thermus aquaticus, जैसे कि मैंने आपको बताया लास्ट में जो हमें एक्सट्रैक्ट मिलता है थर्मस एक्वेटिकस जो कि हमारा प्रोडक्ट है, और हम जैसे ही डीनेचुरेशन एनीलिंग और एक्सटेंशन को जो है चलाएंगे बार बार तो हमें यही प्रोडक्ट जो है एम्पलीफाई होके मिलेगा, यानी कि वन बिलियन टाइम इसकी जो है कॉपीज़ बनती रहेगी बनती रहेगी, ठीक है, वन बिलियन टाइम तक। अब आगे देखते हैं, आगे देखते हैं इंसर्शन ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए। तो इंसर्शन ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्या होता है? रिकॉम्बिनेंट डीएनए का कॉम्पिटेंट सेल में इंसर्शन। तो ये जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा था, ये टॉपिक दोबारा देख लेते हैं। Insertion of recombinant DNA into host is done by several method. तीन मेथड है। Transformation in case of bacteria, bacteria के केस में, बैक्टीरियल सेल के केस में हम ट्रांसफॉर्मेशन करते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था। और ट्रांसजेनिक पोर में से डायरेक्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए अंदर घुस जाता है। और उसके बाद डिसआर्म्ड वेक्टर, जैसे कि मैंने आपको बताया था, biolistic gene gun, micro injection in case of plant में बायोलिस्टिक एंड एनिमल सेल में माइक्रो इंजेक्शन, जिससे हम डायरेक्टली जो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए को अंदर इंट्रोड्यूस करा देते हैं एनिमल सेल के जीनोम में। The cells bearing recombinant DNA, जो सेल्स है जिनके पास recombinant DNA are selected because the recombinant exclusively have selected marker are selected, उनको सेलेक्ट किया जाता है क्योंकि रिकॉम्बिनेंट जो है एक्सक्लूसिवली सेलेक्टेड मार्कर्स होते हैं प्रेजेंट इन देम। जो रिकॉम्बिनेंट्स होते हैं वो एक्सक्लूसिवली सेलेक्टेड मार्कर होते हैं और जो कि प्रेजेंट होते हैं उन्हीं के अंदर, similar to antibiotic resistance gene, antibiotic resistance gene के सिमिलर होते हैं। तो एक बार इसको कहने का मतलब क्या है देख लेते हैं। जो सेल्स होते हैं जिनके पास रिकॉम्बिनेंट डीएनए होता है are selected because the recombinant exclusively have selected marker present in them. ठीक है, आगे देखते हैं। सिमिलर टू एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के सिमिलर होते हैं। ऐसा कुछ जो है इसमें इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, इसको आप आराम से जो है एक बार दो बार पढ़ेंगे तो इसको आपको जो है अपने आप जो है डेफिनेशन आपको क्लियर होती जाएगी। कुछ वर्ड्स होते हैं जो हमें एकदम से क्लियर नहीं होते, लेकिन वो हम बार बार पढ़ने पर हमें उनके कॉन्सेप्ट जो है कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी हमें आती रहती है। तो नोट्स को आपको रिवाइज करना है टाइम टू टाइम। आगे देखते हैं obtaining the foreign gene product. हम फॉरेन जीन प्रोडक्ट को कैसे ऑब्टेन करेंगे, ये भी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोसेस होती है क्योंकि हम बायोटेक्नोलॉजी इसी वजह से जो है करते हैं। बायोटेक्नोलॉजी में जो जेनेटिक इंजीनियरिंग प्रोसेस होती है, बायोकेमिकल प्रोसेस प्रोसेस होती है, वो बेसिकली होती इसलिए ये ताकि हमें लार्ज अमाउंट में आ, हमारा जो प्रोडक्ट है वो प्राप्त हो सके। अब क्या होती है foreign gene product? This is a stage for which the recombinant DNA was produce. ये वो स्टेज है जिसमें हमें रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रोड्यूस होता है। ठीक है, the cell containing recombinant DNA will produce a novel protein product. जो सेल कंटेनिंग रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो प्रोड्यूस करता है एक प्रोटीन प्रोडक्ट को जो हमारा डिजायर प्रोडक्ट होता है, रिकॉम्बिनेंट प्रोटीन भी हम जिसको बोलते हैं। ये वही स्टेज है जिसमें रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रोड्यूस होता है। ठीक है, अब जो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है वो बार बार रेप्लिकेट कर देगा होस्ट में, तो हमें ज़्यादा उसकी कॉपीज़ मिलेगी और ज़्यादा हमें प्रोटीन मिलेगा। बेसिकली रिकॉम्बिनेंट डीएनए को अगर हम हायर लेवल में लेकर जाकर देखें लार्ज स्केल पर, तो ये हमारा एक प्रोडक्ट ही है, लेकिन कम अमाउंट में हमारे लिए ये कोई यूज़फुल नहीं है। आगे देखते हैं, for large scale production of the desirable product antibiotics such as vaccine such as enzymes optimum condition are to be provided. Large scale production में जो डिजायरेबल प्रोडक्ट होते हैं एंटीबायोटिक्स, वैक्सीन, एंजाइम को, इनको ऑप्टिमम कंडीशन जो है प्रोवाइड कराई जाती है। कंटिन्यूस कल्चर, इनका कंटिन्यूस जो अगर हम कल्चरिंग करेंगे तो used culture media is drained, जो यूज्ड कल्चर मीडिया है वो ड्रेन्ड हो जाती है from one side, one side से ड्रेन्ड कर लिया जाता है इन्हें, एंड फ्रेश कल्चर मीडिया जो है वापस से ऐड कर दी जाती है फ्रॉम दी अदर साइड। ठीक है, ये बायोरिएक्टर्स होते हैं, बायोरिएक्टर्स में जो है एक साइड से ड्रेन करेंगे और एक साइड से हम जो है ऐड करेंगे फ्रेश कल्चर मीडिया को। ठीक है, यूज्ड कल्चर मीडिया जो है from the other side, from the other end of side it is drained और the fresh culture media is added from the other end of side. Cells are kept throughout in their log exponential phase. जो सेल है वो जो उनके लॉग एक्सपोनेंशियल फेज है उसमें बने रहते हैं, केप्ट रहते हैं थ्रू आउट देयर फेजेस। ठीक है, लॉग फेज और एक्सपोनेंशियल फेज। लार्जर बायोमास यानी कि जो जितना बड़ा बायोमास रहेगा is produce by this method leading to higher yield. जितना ज़्यादा हमें बायोमास मिलेगा और तो इस मेथड से तो वो हमें लीड करता है हायर यील्ड प्रोवाइड करने में। ठीक है, ज़्यादा बायोमास से हमें ज़्यादा यील्ड यील्ड जो है मिलेगी। बायोरिएक्टर्स, ठीक है, तो जैसे कि आप समझ चुके हैं कि जैसे हमें ज़्यादा बायोमास मिल रहा है तो हायर यील्ड यानी कि जो हायर क्वालिटी की जो हमें प्रोडक्ट है हमें वो मिलने वाला है। बायोरिएक्टर क्या होते हैं? ये होते हैं लार्ज वेसल। ये अगर हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए प्रोड्यूस कराते हैं लार्ज स्केल पर तो हमें एक बड़े बड़े जो है वेसल्स की ज़रूरत होती है जिसकी वजह से हम ज़्यादा अमाउंट में जो है इसको प्रोड्यूस करा सके। तो लार्ज वेसल क्या होते हैं? इन विच लार्ज वॉल्यूम्स, यानी कि सौ से हज़ार लीटर के जो है ये बायोरिएक्टर होते हैं। ठीक है, तो सौ से हज़ार लीटर इसमें जो है स्पेस होता है of culture can be produce. सौ से हज़ार लीटर कल्चर इसमें जो है प्रोड्यूस किया जा सकता है एक बारी में। Optimal growth condition for microbes are present. इसमें ऑप्टिमल ग्रोथ कंडीशन होती है माइक्रोब्स के लिए प्रेजेंट होती है। For example temperature, growth condition, यानी कि जो ऑप्टिमल ग्रोथ कंडीशन होती है हम टेम्परेचर को लो डाउन कर सकते हैं। इसमें अपने हिसाब से जो है ये ऑटोमेटिक होता है सिस्टम। इसमें पूरा पीएच के लिए कंट्रोल होता है, सबस्ट्रेट के लिए होता है, सॉल्ट के लिए होता है, विटामिन के लिए होता है। आइए देखते हैं बायो बायोरिएक्टर दो टाइप के होते हैं। एक तो होता है हमारा एक तो होता है हमारा sterile stirred tank bioreactor, sorry simple stirred tank bioreactor. दूसरा होता है हमारा स्पाज्ड। ये थोड़ा मॉडिफाइड होता है। इसकी ये कैसे मॉडिफाइड है ये बता दूंगा आपको मैं भी।
ठीक है, तो ये होता है हमारा सिंपल वाला। इसमें क्या होता है देखो, acid base for pH control होता है, मोटर होती है इसमें, फोम बेकर होता है, फ्लैट बेड ब्लेडेड होती है, और स्टेरिलाइजेशन के लिए स्टीम होती है, कल्चरल ब्रोथ होता है इसमें, ठीक है। और आगे अपन को मीटर देखने को मिल जाएगा। और जो स्पाज वाला है ये थोड़ा मॉडिफाइड फॉर्म है, इसमें हमें यहाँ पे नीचे नोजल देखने को मिलती है, जिसकी वजह से ओ टू अंदर पास होती है और जो ओ टू का आ, हमारा ट्रांसफ़र है वो ज़्यादा अच्छे से होता है और सरफेस एरिया भी इसका थोड़ा इंक्रीज़ होता है, जिसकी वजह से ज़्यादा अच्छे से जो है यहाँ पर बायोरिएक्टर ये एक्ट करता है in comparison to simple stirred tank bioreactor. अब देखते हैं, जैसे कि हमने देख लिया ऑप्टिमल ग्रोथ कंडीशंस होती है बायोरिएक्टर्स में माइक्रोब्स के लिए, जैसे कि टेम्परेचर के लिए कंडीशंस, यानी कि टेम्परेचर हम मैनेज कर सकते हैं, पीएच मैनेज कर सकते हैं, सबस्ट्रेट, सॉल्ट, विटामिन मैनेज कर सकते हैं। ये सब जो है यहाँ पर कंडीशंस अप्लाइड होती है माइक्रोब्स के लिए, ऑप्टिमल होती है ये सब, ठीक है। ये ऑप्टिमल के से हम जैसे मान सकते हैं कि जो माइक्रोब्स होते हैं उनको ग्रो करवाना है हमें, तो हमें एक suitable temperature, suitable pH, substrate, salt और विटामिन जो है जो है हमें बिल्कुल बिल्कुल सही अमाउंट में डालना होगा, तभी जो है हमें हमारा माइक्रोब्स के थ्रू हमारा प्रोडक्ट हमें मिलेगा। आगे देखते हैं, bioreactor has the following component. जैसे कि मैंने बोला एजिटेटर सिस्टम नहीं बताया था, एजिटेटर सिस्टम ये होती है हमारी जो फ्लोट कर रही है, यानी कि जो इसके अंदर यहाँ पर हमें ब्लेड्स दिख रही है और जैसे ये घूमेगा जिसकी वजह से जो वाटर बबल्स है, यानी कि जो हमारी बबल्स है ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन क्रिएट होगी एजिटेटर सिस्टम की वजह से, जिसकी वजह से ये ब्लेड घूमती है तो अंदर ऑक्सीजन जो है डेवलप होती है, ठीक है। आगे देखते हैं, ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम है इसमें, फोम कंट्रोल सिस्टम है, टेम्परेचर है एंड पीएच कंट्रोल सिस्टम है, सैम्पलिंग पोर्ट्स है। एजिटेटर सिस्टम हम मान सकते हैं ब्लेड का जो है राउंड जो है लगाना, ठीक है। एजिटेटर सिस्टम देख सकते हैं, ये हैं, ये हैं, ये हैं। इसको पूरे को अगर हम होल इंक्लूड करें तो एजिटेटर सिस्टम हमारा पूरा कंप्लीट हो जाता है। डाउन स्ट्रीम प्रोसेसिंग होती है। डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस क्या होती है? Biosynthesis of many compounds such as enzymes, alcohols and antibiotics take place within the bioreactor. Biosynthesis क्या होता है? बायोसिंथेसिस में जो कंपाउंड्स होते हैं जैसे कि एंजाइम्स होते हैं, एल्कोहल्स होते हैं और एंटीबायोटिक्स एंटीबायोटिक्स होते हैं, ये प्लेस करते हैं हमारे बायोरिएक्टर में। और जो बायोसिंथेसिस है, इनके जो तीनों का जो हमारा इंटीग्रेशन होता है बायोरिएक्टर में, वो हमारा बायोसिंथेसिस प्रोसेस में आता है और बायोसिंथेसिस से हमारा फाइनल प्रोडक्ट हमें मिलता है। ये जो एंजाइम्स होते हैं, अल्कोहल्स होते हैं, एंटीबायोटिक्स होते हैं, ये तीनों एक साथ जो है प्रेजेंट होते हैं बायोरिएक्टर में और बायोसिंथेसिस के प्रोसेस की वजह से हमें जो है हमारा प्रोडक्ट मिलता है। The products so obtained are crude and require separation. देखो जो क्रूड होता है, क्रूड का मतलब देख लेते हैं। क्रूड का मतलब होता है हमारा इम्परफेक्ट, या फिर हम बोलते हैं इसको अनरिफाइंड, ठीक है। ये जो है हमें प्रोडक्ट जो है प्राप्त होता है, जो हमें ऑब्टेन होता है प्रोडक्ट, वो होता है हमारा इम्परफेक्ट होता है, अनरिफाइंड होता है, यानी कि वो प्योर नहीं होता। एंड उसको सेपरेशन की ज़रूरत होती है, प्यूरिफिकेशन की ज़रूरत होती है एंड फिनिशिंग की ज़रूरत होती है, which is under done under downstreaming process, और जो कि डन होता है सेपरेशन, प्यूरिफिकेशन, फिनिशिंग डन होती है हमारी डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस के अंदर, डीएसपी के अंदर। क्रूड एक जो है हमें बिल्कुल जो प्रोडक्ट है वो इम्परफेक्ट मिलता है, रिफाइंड नहीं होता है, कच्चा प्रोडक्ट हमें जो है यहाँ पर देखने को मिलता है। DSP makes crude bio product marketable. तो क्रूड बायो प्रोडक्ट होता है इम्परफेक्ट प्रोडक्ट, डीएसपी जो डाउनस्ट्रीमिंग प्रोसेस है वो क्रूड प्रोडक्ट को हमारे मार्केटेबल प्रोडक्ट जो है फॉर्म बना देती है, फॉर्म कर देती है, इसको चेंज करके, बिल्कुल प्यूरीफाई करके, सेपरेट करके एंड इसको पूरा फिनिशिंग देके। After proper separation and purification, इसमें जो है कुछ प्रिजर्वेटिव ऐड किए जाते हैं ताकि ये एक फिनिश्ड प्रोडक्ट में जो है फॉर्म हो जाए, ठीक है। Is made to undergo clinical trial. उसके बाद जो फिनिश प्रोडक्ट हो जाता है, हमें फाइनल प्रोडक्ट मिलता है, वो क्लिनिकल ट्रायल, जैसे कि अगर मेडिसिन है तो वो क्लिनिकल क्लिनिकल ट्रायल के लिए जाती है। And quality and quality checks before being sent to market. Finish product प्राप्त होने के बाद हमें क्लिनिकल ट्रायल में जो है वो जाती है। उसके बाद क्लिनिकल ट्रायल के बाद उसकी क्वालिटी चेक की जाती है। उसके पहले जो क्वालिटी उसकी चेक की जाएगी फिनिश प्रोडक्ट की, मार्केट में उसको पब्लिश यानी कि मार्केट में उसको भेजने से पहले हमें उसको पूरी तरीके से क्लिनिकल ट्रायल और क्वालिटी चेक कर लेनी जो है उसको पूरा टेस्ट होगा उसका क्वालिटी चेकिंग का, क्लिनिकल ट्रायल्स का, उसके बाद जो है मार्केट में उसको भेजा जाएगा यानी कि पब्लिश किया जाएगा। तो फाइनली हमारा जो है कंप्लीट हो जाता है चैप्टर, कंप्लीटेड सक्सेसफुली। और फटाफट से इस चैप्टर को आपने भी कंप्लीट कर लिया होगा मेरे साथ। अगर आपने वीडियो को पूरा देखा होगा तो आपको अच्छे से समझ में आया होगा, और जो भी आपको समझ में नहीं आया होगा, अगर नहीं आता है तो उसको दोबारा देखिए, और तब भी अगर आपको फिर भी एक डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में जो है मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योरली कमेंट का आंसर ज़रूर देने वाला हूँ।
So please comment down your doubts and your problems. आपको नोट्स मिलेंगे मेरे टेलीग्राम चैनल पर। बाकी के जो पहले चैप्टर है वो आपको उनको उनकी जो वीडियो की लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाके देख लीजिएगा। उन चैप्टर को भी फटाफट से फिनिश कर लीजिएगा क्योंकि वो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, उनका भी वेटेज बहुत ज़्यादा है। बायोटेक्नोलॉजी का तो एक अलग ही वेटेज है जो अपने आप जो है मायने रखता है एक। इसके बाद एक और चैप्टर आ जाएगा, फटाफट से इसका बायोटेक सीरीज को हम निपटा देंगे। जो बायोटेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन वाला चैप्टर है उसको भी फटाफट से निपटा देंगे। नेक्स्ट वीडियो जो है नेक्स्ट लेक्चर उसका ही लाएंगे हम, तो फटाफट से इसको देख लीजिएगा एंड टू एक्स स्पीड में देख लीजिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। और अगर यहाँ तक आप मेरे साथ आ गए हैं तो इसको एक बार रिवीजन के लिए आपको फिर देख लेना है ताकि आपको जो है ज़्यादा से कंसेप्ट क्लियर हो सके। तो अगले टॉपिक पर हम जैसे कि बनाएंगे, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं जो आपको इम्पोर्टेंट लगता है, तो उसको अगर आप कमेंट करेंगे तो हो सकता है कि मैं आपके उस कमेंट को रिप्लाई तो मैं हंड्रेड परसेंट दूंगा ऐसे ही। और अगर मुझे लगा कि ये चैप्टर ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो आपने मुझे सजेस्ट किया तो उसको मैं फर्स्टली जो है ले आऊँगा, अगर वो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा। बाकी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। My hand folded request to all of you to share this video along your friends, ताकि जो ये वीडियो है उनको हेल्प कर सके उनकी एग्ज़ाम्स में और उनके लिए एक इम्पैक्टफुल वीडियो साबित हो सके। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और वीडियो अगर सच्ची में अच्छी लगी हो, फाइनली अगर आपको कुछ कंटेंट देखने को मिला हो जो कि आपके रिक्वायरेबल है, तो आप ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। It is your choice, I am not forcing you at all. So मैं किसी नए लेक्चर, किसी नए चैप्टर से के साथ मिलूँगा आपको किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अच्छे से रहिए, खुश रहिए, जिंदा रहिए। तब तक के लिए गुड बाय। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you.